नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में चार जून से फिर चलेगी लू, हीट वेव को लेकर येलो अलर्ट जारी। झारखंड के लोगों को पिछले दो दिनों से गर्मी से थोड़ी राहत मिली है। राज्य के तीन जिलों को छोड़ इक्कीस जिलों का अधिकतम तापमान रविवार को 40 डिग्री सेल्सियस से नीचे रहा है। सोमवार तक मौसम इसी तरह रहने का अनुमान है। वहीं मंगलवार से राज्य में फिर भीषण गर्मी पड़ेगी। राजधानी रांची सहित सभी जिलों का अधिकतम तापमान 40 डिग्री सेल्सियस से अधिक हो सकता है। बुधवार और गुरुवार को राजधानी के कई हिस्सों में लू चल सकती है। पलामू प्रमंडल के जिलों का तापमान 45 डिग्री सेल्सियस से पार भी हो सकता है। मौसम केंद्र ने इसको लेकर येलो अलर्ट भी जारी किया है। वहीं राजधानी का मौसम 8 जून तक शुष्क रहने का पूर्वानुमान किया गया है। बता दें, डाल्टनगंज रविवार को सबसे गर्म जिला रहा है। यहाँ का अधिकतम तापमान 41.1 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। वहीं गढ़वा और गुमला का अधिकतम तापमान भी 40 डिग्री सेल्सियस से अधिक रहा है। बोकारो में आसमानी बिजली से बच्चे की मौत, सात घायल। झारखंड में मौसम का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। एक तरफ लू और तपती गर्मी से लोगों की जान जा रही है, वहीं अब बोकारो के राधा गांव के खबर आ रही है कि आसमानी बिजली गिरने से एक बच्चे की मौत, जबकि छह बच्चे घायल हो गए हैं। दरअसल सभी बच्चे शाम में क्रिकेट खेलने घर से मैदान गए थे। क्रिकेट खेलने के दौरान अचानक से तेज हवाओं के साथ बूंदाबांदी होने लगी। वहीं बच्चे भीगने के डर से आसरा खोजने लगे, लेकिन तभी अचानक से बिजली गिरी और सभी बच्चे घायल हो गए। बिजली गिरने के बाद सभी बच्चे बेहोश हो गए। वहां मौजूद लोगों ने उन्हें आनन फानन में सभी घायल बच्चों को बोकारो के बीजीएच अस्पताल लाया गया, जहां उन्हें तुरंत भर्ती कराया गया। अस्पताल में जांच के बाद डॉक्टर ने एक बच्चे को मृत घोषित कर दिया, वहीं छह बच्चे घायल हो गए हैं। स्वच्छता प्रबंधन पर 10 प्रतिशत राशि खर्च करेंगे राज्य के सरकारी स्कूल। राज्य के सरकारी स्कूलों में स्वच्छता प्रबंधन पर जोर दिया जाएगा। स्कूलों को विद्यालय विकास अनुदान राशि में से कम से कम 10 फीसदी स्वच्छता प्रबंधन पर खर्च करना होगा। स्कूल आवश्यकता अनुसार इससे अधिक राशि भी स्वच्छता पर खर्च कर सकते हैं। शिक्षा विभाग की ओर से सत्र 2024-25 के लिए विद्यालय विकास अनुदान की राशि सभी जिलों को उपलब्ध करा दी गई है। स्कूलों को निर्देशित किया गया है कि वे राशि का 10 प्रतिशत हिस्सा स्वच्छता पर खर्च करें। कैंपस की सफाई, हैंडवाश यूनिट, वॉशरूम की सफाई व मेंटेनेंस, चापानल के आसपास की सफाई व मेंटेनेंस पर स्कूलों को राशि खर्च करनी होगी। इसके लिए गाइडलाइन स्कूलों को जारी कर दी गई है। स्वच्छता के साथ स्कूल इस राशि से पेयजल की व्यवस्था भी करेंगे। स्कूलों को असैनिक कार्यों के लिए स्थानीय मुखिया पंचायत से समन्वय बनाकर पहले प्रस्ताव प्रखंड को उपलब्ध कराना होगा।
Jharkhand में चार हज़ार तीन सौ बासठ हवलदार बनेंगे एएसआई। Jharkhand के चार हज़ार तीन सौ बासठ हवलदार जल्द ही एएसआई बनेंगे। उनका प्रशिक्षण पूरा हो चुका है। ट्रेनिंग के दौरान कुल सैंतालीस सौ उनासी हवलदारों ने प्रोन्नति परीक्षा दी थी, जिनमें से तैंतालीस सौ बासठ हवलदार उत्तीर्ण घोषित किए गए हैं। उल्लेखनीय है कि राज्य भर के हवलदारों को प्रोन्नति देने के लिए 12 से 23 जून 2023 के बीच अलग अलग प्रशिक्षण केंद्रों पर परीक्षा ली गई थी, जिसका परिणाम अब जारी किया गया है। अब 4 जून को लोकसभा चुनाव की सूचना खत्म होने के बाद प्रोन्नति की प्रक्रिया आगे बढ़ाई जाएगी। Jharkhand के किसानों को 50 प्रतिशत अनुदान पर मिलेंगे धान बीज। सरायकेला खरसावां जिले में एक बार फिर बारिश का इंतजार खत्म होने वाला है। केरल में मानसून पहुंच चुका है और 15 दिनों के अंदर सरायकेला खरसावां जिले में बारिश शुरू हो जाएगी, जिसको लेकर किसानों ने अपनी तैयारी शुरू कर दी है। इतना ही नहीं, जिले में किसानों को पचास प्रतिशत अनुदान की राशि पर धान के बीज उपलब्ध कराने के लिए कृषि विभाग ने भी पहल शुरू कर दी है। इस बार जिले के किसानों के बीच बारह लाख चालीस हज़ार पाँच सौ रुपये के बीज वितरण किए जाएंगे। जिले के किसानों के लिए धान के बीज एम टी यू सत्तर उनतीस किस्म के सौ क्विंटल और एम टी यू दस दस किस्म के पाँच सौ क्विंटल बीज रांची स्थित राष्ट्रीय बीज निगम लिमिटेड से जिले के गम्हरिया लैब्स लिमिटेड द्वारा मंगाया जा रहा है, जिसके लिए राशि भी जमा करा दी गई है। काउंटिंग से पहले एक्शन में कल्पना सोरेन। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के स्टार प्रचारक कल्पना सोरेन ने पार्टी कार्यकर्ताओं का आह्वान किया है कि मतगणना होने तक वे स्ट्रांग रूम की कड़ी निगरानी करें। कल्पना सोरेन ने शनिवार को नई दिल्ली में हुए इंडिया की बैठक में मुख्यमंत्री चंपई सोरेन के साथ हिस्सा लिया है। उन्होंने कहा है कि देश में चुनाव के महापर्व का आखिरी चरण पूरा हुआ है। चुनाव के इस महासमर में सभी ने अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई। भीषण गर्मी में हमने कुछ मतदान कर्मियों को भी खोया। ईश्वर सभी की आत्मा को शांति प्रदान कर शोकाकुल परिवारों को दुख की घड़ी सहने की शक्ति दे। कल्पना ने कहा कि चुनाव प्रचार के बाद जेल में हेमंत सोरेन से मुलाकात हुई। लोकतंत्र के इस महापर्व में शामिल नहीं हो पाने का उन्हें बहुत दुख है, परंतु सभी की मेहनत और परिश्रम को लेकर वे उत्साहित भी हैं। उनके संघर्ष और अन्याय के खिलाफ उनकी लड़ाई को Jharkhand ने इस चुनाव में लड़ा है। एग्जिट पोल के चक्कर में पड़े तो चकरा जाएंगे कल्पना सोरेन। सत्तारूढ़ Jharkhand मुक्ति मोर्चा के स्टार प्रचारक कल्पना सोरेन ने दावा किया है कि देश भर में इंडिया की दो सौ पंचानवे सीटों पर जीत होगी। दिल्ली में गठबंधन दलों की बैठक से भाग लेकर कल्पना सोरेन और मुख्यमंत्री चंपई सोरेन रविवार को वापस लौटे हैं। एयरपोर्ट पर कल्पना सोरेन ने दावा किया है कि राज्य में दस से अधिक सीटों पर इंडिया के प्रत्याशियों की जीत होगी। गांडे सीट हम रिकॉर्ड मतों से जीतने जा रहे हैं। इंडिया में प्रधानमंत्री कौन होगा, इस सवाल पर कहा है कि चार जून के बाद गठबंधन दलों की बैठक एक बार फिर दिल्ली में होगी। उन्होंने यह भी कहा है कि इसी बैठक में आगे का निर्णय लिया जाएगा। कल्पना सोरेन ने आगे कहा है कि एग्जिट पोल के चक्कर में नहीं पड़े वरना चकरा जाएंगे। चार जून को सभी परिणाम का इंतजार करें।
देश से भगाए जाएंगे रोहिंग्या, बीजेपी नेता ने बताई टाइमिंग। एग्जिट पोल से उत्साहित नेता प्रतिपक्ष अमर कुमार बाउरी ने रविवार को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर इंडी गठबंधन पर हमला बोला है और कहा है कि आज एग्जिट पोल आ गया है और चार जून को परिणाम आएगा। तीसरी बार भाजपा 400 पार के अपार बहुमत के साथ सरकार बनाने जा रही है। उन्होंने कहा है कि देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी बनेंगे, इसके बाद सरकार पूरे जोश में काम करेगी। कांग्रेस झामुमो के कार्यकाल में जिस प्रकार संताल परगना का डेमोग्राफी बदला है, इसके सुधार के लिए यहाँ घुसपैठ करने वाले रोहिंग्या व बांग्लादेशियों को चिन्हित कर देश से भगाया जाएगा। अमर बाउरी ने आगे कहा कि भ्रष्टाचार, वंशवाद व तुष्टीकरण पर राजनीति करने वाले दलों को देश की जनता ने नकार दिया है। मुद्दा विहीन राजनीति के लिए एकत्रित हुए इंडिया गठबंधन का सुपड़ा साफ होना तय हो चुका है। चार जून को सुबह आठ बजे से शुरू होगी मतगणना। Jharkhand में सभी चौदह संसदीय सीटों पर चुनाव संपन्न होने के बाद अब नतीजे आने की बारी है। सभी संसदीय क्षेत्र में मतगणना की तैयारी जोरों पर है। सभी संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों में चार जून को सुबह आठ बजे से मतों की गणना शुरू होगी। शाम चार बजे तक सभी सीटों पर नतीजे सामने आ जाएगा। वहीं मतदान के बाद सभी ईवीएम स्क्रूटनी के बाद पहले ही स्ट्रांग रूम में सील कर दी गई है। सभी मतगणना केंद्रों पर सुरक्षा की त्रिस्तरीय व्यवस्था की गई है। मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी के रवि कुमार के अनुसार चार जून को सुबह आठ बजे से मतगणना शुरू होगी। नियमित अंतराल पर हर राउंड के नतीजे घोषणा होती रहेगी। उन्होंने बताया है कि संभावना है कि शाम चार बजे तक मतगणना पूरी हो जाएगी। रांची में टेंपो पलटने से दस घायल। रांची में बड़े हादसे की सूचना है। तमाड़ थाना क्षेत्र अंतर्गत रांची टाटा मार्ग के जोजोडीह नामक स्थान पर टेंपो के पलटने से उसमें सवार सभी दस लोग घायल हो गए हैं। घटना रविवार रात आठ बजे की है। घायलों में पाँच लोगों की स्थिति चिंताजनक बताई जा रही है। फिलहाल घायलों का इलाज अस्पताल में चल रहा है। घटना के संबंध में चालक बैजनाथ मुंडा ने बताया है कि बीरगांव से दस लोग सवार होकर पांगुरा गांव भोज में शरीक होने जा रहे थे। इसी बीच जोजोडीह के समीप अज्ञात वाहन ने टेंपो को पीछे से टक्कर मार दिया, जिससे नियंत्रण बिगड़ गया और टेंपो पलट गया, जिससे टेंपो में सवार सभी दस लोग घायल हो गए हैं। सीएम चंपई से बोले बाबूलाल मरांडी मिठाई बांट ले। टीवी चैनलों पर एग्जिट पोल जारी होने के बाद से झारखंड की राजनीति गर्म हो गई है। कोई इस एग्जिट पोल को सिरे से नकार रहा है तो कोई इसे सही मानकर जीत का जश्न मना रहा है। सभी के अपने अलग अलग दावे हैं। सीएम चंपाई सोरेन ने भी कल दिल्ली में पत्रकारों से बातचीत करते हुए दो सौ पंचानवे से अधिक सीट जीतने का दावा कर दिया है। अब उनके इस जवाब का बाबूलाल मरांडी ने दावा किया है कि उन्होंने कहा है कि अगर वे अपनी जीत को लेकर इतने आश्वस्त हैं तो कल ही मिठाई बांट ले। Jharkhand भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि एग्जिट पोल तो एग्जिट पोल होता है। एग्जिट पोल बताने वाली एजेंसी भी कहती है कि यह पूरी तरह से एग्जैक्ट नहीं है, इसमें थोड़ा अंतर हो सकता है। अब रही बात मुख्यमंत्री चंपई सोरेन की जीत के दावे की, तो हम कहेंगे कि वह कल जीत की मिठाई भी बांट ले। धन्यवाद।